Hello friends, welcome to Institute of Integrated Software. मैं हूं बिपिन। C language के वीडियो सीरीज़ में आज हम देखेंगे part one, introduction of C. आज के पार्ट्स में हम कोई भी प्रोग्राम नहीं करेंगे, कुछ भी कोड नहीं लिखेंगे। इस पार्ट में मैं आपको सिर्फ C language के बारे में कुछ बेसिक बातें बताऊंगा जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। एक बात आप मान के चलिए, आपको कोई भी लैंग्वेज सीखनी हो तो C language का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए ये वीडियो सीरीज़ आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगी। तो चलिए देखते हैं आज की हमारे कंटेंट्स क्या है। तो आज हम देखेंगे what is computer languages, what is C, software used for C program. तो सबसे पहले देखते हैं what is computer languages. To communicate with the computer we need some languages, these are computer languages. इस पॉइंट को हम थोड़ी अच्छी तरह से समझते हैं। इसको समझने के लिए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देता हूँ। मान लीजिए कोई भी दो पर्सन है और इनको आपस में कम्युनिकेशन करना है, इनको आपस में कुछ डेटा शेयर करना है, कुछ प्रॉब्लम शेयर करना है। तो कम्युनि-, ऑब्वियसली कम्युनिकेशन के लिए, अ, इन दोनों को कोई ना कोई लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ेगी। तो हो सकता है ये इंग्लिश लैंग्वेज का यूज़ करें, हो सकता है हिंदी लैंग्वेज का यूज़ कर, कर सके, कर सकते हैं, या फिर ऐसी कोई भी लैंग्वेज जिसमें ये दोनों कंफर्टेबल हो। लेकिन कम्युनिकेशन करने के लिए तो लैंग्वेज लगेगी। सेम उसी तरह से अगर आपको कंप्यूटर के साथ कम्युनिकेशन करना है, कंप्यूटर के साथ प्रॉब्लम शेयर करना है, कंप्यूटर के साथ डेटा शेयर करना है, तो इसके लिए भी आपको कोई ना कोई लैंग्वेज लगेगी। तो इसके लिए भी आपको कोई ना कोई लैंग्वेज लगेगी। तो कंप्यूटर के साथ डेटा शेयर करने के लिए जो भी लैंग्वेज लगेगी उसे हम कहेंगे कंप्यूटर लैंग्वेजेस। इसके एग्जाम्पल है C, C P P, Java, Python, P H P और बहुत सारे लैंग्वेजेस है कि जिसके थ्रू हम कंप्यूटर के साथ बातें कर सकते हैं, कंप्यूटर के साथ डेटा शेयर कर सकते हैं। अब आप सोचेंगे कि हमें कंप्यूटर के साथ डेटा क्यों शेयर करना है, कंप्यूटर के साथ प्रॉब्लम क्यों शेयर करनी है, तो इसके लिए भी मैं आपको एक दो एग्जांपल देता हूँ। सपोज मैंने आपको एक क्वेश्चन पूछा कि टेन प्लस ट्वेंटी कितना होता है, तो आप झट से आंसर देंगे ten plus twenty thirty. Question simple था, आपने इसका आंसर भी फास्ट दिया, आपको किसी की हेल्प लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी, आपने इसका आंसर मैन्युअली सॉल्व किया। अब मेरा अगला क्वेश्चन है one two three four five six multiply by six seven eight nine कितना होता है। अब ये थोड़ा डिफिकल्ट हुआ, मल्टीप्लिकेशन है, तो इस क्वेश्चन का आंसर फाइंड करने के लिए आपको, अ, नोटबुक की ज़रूरत पड़ेगी। आप नोटबुक में इसका मल्टीप्लिकेशन करेंगे और मुझे आंसर बताएंगे। लेकिन इस इक्वेशंस में, इस प्रॉब्लम्स में दो प्रॉब्लम आ सकते हैं।
एक तो ये मल्टीप्लिकेशन सॉल्व करने के लिए आपको टाइम ज़्यादा लगेगा और सेकंड प्रॉब्लम आपके आंसर की एक्यूरेसी नहीं होगी। एक्यूरेसी नहीं होगी तो इसका मतलब अगर मैं यही मल्टीप्लिकेशन 10 बच्चों को पूछता हूँ तो हो सकता है कि इसमें 2-3 बच्चे का आंसर रॉन्ग आ जाए। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम है जो हमें मैन्युअली सॉल्व करने के लिए टाइम लग सकता है या जिसमें एक्यूरेसी गारंटी कम होती है, तो ऐसे प्रॉब्लम हम कंप्यूटर के साथ शेयर करेंगे। कंप्यूटर के साथ शेयर करने के बाद कंप्यूटर इसका मल्टीप्लिकेशन करेगा और हमें कुछ सेकंड्स में इसका आंसर देगा। लेकिन कंप्यूटर तो डायरेक्टली तो प्रॉब्लम शेयर नहीं करेगा, इसलिए हमें कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देनी पड़ेगी और यही इंस्ट्रक्शन देने के लिए हम कंप्यूटर लैंग्वेज का यूज़ करते हैं। जैसे कि इस वीडियो सीरीज़ में हम C language का यूज़ करेंगे। तो जैसे जैसे हम आगे जाएंगे वैसे वैसे आपको और भी समझ में आएगा। अब हम चलते हैं अगले स्लाइड की तरफ। हमारा अगला पॉइंट है what is C. C is a programming language developed at AT&T Bell Laboratory of USA in 1972. C language को डेवलप किया था 1972 में AT&T नाम के बेल लैबोरेटरी में। AT&T Bell Laboratory का फुल फॉर्म होता है American Telegraph and Telecommunications Bell Laboratory और ये C language को डेवलप किया था डेनिस रिची ने। यहाँ पे मैंने आपको एक फ़ोटो भी दिखाया है, तो ये डेनिस रिची की इमेज है जिसने C language को डेवलप किया था। चलिए अब आगे चलते हैं। आगे देखेंगे हमें सी प्रोग्राम के लिए हम कौन-कौन से सॉफ्टवेयर का यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आप कोड ब्लॉक का यूज़ कर सकते हैं, Microsoft Visual Studio C plus plus है, डेव सी प्लस प्लस है, बोरलैंड टर्बो सी है, टर्बो सी प्लस प्लस है। आ, आपको बहुत सारे सॉफ्टवेयर मिल सकते हैं ऑनलाइन, आप किसी भी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके सी का प्रोग्राम कर सकते हैं। आ, इस वीडियो सीरीज़ में मैं टर्बो सी प्लस प्लस का यूज़ करने वाला हूँ। अगले लेक्चर्स में मैं आपको टर्बो सी प्लस प्लस को कैसे डाउनलोड करना है और कैसे इंस्टॉल करना है ये सिखाऊंगा। आ, इस पार्ट में फ़िलहाल इतना ही है। आई होप कि आपको ये लेक्चर्स पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.